सुशांत सिंह राजपूत मामले में कूपर हॉस्पिटल के मॉर्चरी सर्वेंट ने बड़ा खुलासा किया था, जिसके बाद सुशांत का केस एक बार फिर से मुद्दा बन चुका है। लोग सुशांत के साथ क्या हुआ था इसकी सच्चाई जानना चाहते हैं। इस मॉर्चरी सर्वेंट ने कहा कि सुशांत की बॉडी देखकर ही हमें पता चल गया था कि ये सुसाइड नहीं, ये तो मर्डर है। हमने हज़ारों बॉडीज़ देखी है और अब इतना एक्सपीरियंस तो है कि बॉडी देखते ही पता चल जाता है, लेकिन हॉस्पिटल वालों ने भी वीडियोग्राफी नहीं की, उन्होंने सिर्फ फ़ोटो क्लिक कर दिए। सुशांत का सिर्फ और सिर्फ मर्डर हुआ था और कुछ नहीं। इस मॉर्चरी सर्वेंट की वीडियो काफ़ी वायरल हो रही है और अब इसी पर कूपर हॉस्पिटल और सुशांत के केस को हॉस्पिटल के जिन मेंबर्स ने हैंडल किया था उनका बयान आया है। कूपर हॉस्पिटल से जुड़े डॉक्टर ने एक बयान दिया है जिसमें कहा है कि एक तो जो शख्स बोल रहा है वो मॉर्चरी सर्वेंट है, उसके पास डॉक्टर की डिग्री नहीं। अगर मॉर्चरी सर्वेंट ही किसी भी डेथ को मर्डर या सुसाइड घोषित कर सकते हैं तो फिर डॉक्टर्स की डिग्री का क्या मतलब। इसके अलावा डॉक्टर्स ने ये भी पूछा है कि ये जो शख्स आज बोल रहा है, आज जगह जगह जा रहा है, ये दो साल पहले या ढाई साल पहले जब सुशांत की डेथ हुई तब कहाँ था, तब क्यों नहीं बोला? और अगर इसे बोलना ही है तो ये मीडिया में जाकर क्यों बोल रहा है? इसे सीधे स्टेटमेंट अपना एजेंसी को जाकर देना चाहिए था। ये केस सी बी आई के पास है तो सी बी आई के पास जाकर ये अपना बयान क्यों नहीं देता? साथ ही कूपर हॉस्पिटल के डॉक्टर्स का ये भी कहना है कि सिर्फ मीडिया में जाकर बोलने से कुछ नहीं होता है, अगर उसके पास कोई सपोर्टिंग एविडेंसेस हैं, कोई कागज़ है, कोई फ़ोटो है तो वो ले जाकर एजेंसी को दे, जिसके बाद ये बात सही प्रूव होती है। आपको बता दें कि रूप कुमार शाह करके कूपर हॉस्पिटल का मॉर्चरी सर्वेंट है ये, जिसने अभी मीडिया में सारे इंटरव्यूज़ दिए हैं और कहा है कि सुशांत का मर्डर हुआ था। अब कूपर हॉस्पिटल के डॉक्टर्स कह रहे हैं कि अगर मॉर्चरी सर्वेंट ही ये बता दे कि मर्डर है या सुसाइड तो फिर हम डॉक्टर्स क्या करेंगे और डॉक्टर्स की डिग्री है किस लिए? आपको क्या लगता है अब डॉक्टर्स के इस बयान के बाद रूप कुमार की बात पर विश्वास करना चाहिए या नहीं? और आपको क्या लगता है रूप कुमार अब क्यों बोल रहा है? जिस वक्त ये मुद्दा था, जिस वक्त एजेंसीज के पास कई लोग जा रहे थे, तब ये शख्स क्यों नहीं गया? सुशांत सिंह राजपूत के केस में दो चीज़ें हुई है। कुछ लोगों ने वाकई में सुशांत के लिए फाइट किया है और कुछ लोगों ने सिर्फ और सिर्फ सुशांत की डेथ के मुद्दे से अपने मुद्दे भुनाए हैं। आपको क्या लगता है ये जो नया बंदा अचानक से उभरा है ये वाकई में जेन्युइन बंदा है या फिर ये भी वही भुनाने वालों में से है? कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर शेयर करें।